नशीम शाह के लिए जितनी इताजिए पूसी बात फजलक फरूवी भाई कहा के डेथ वोलर हो खुद की टीम की डेथ करवाते फिर से हो तो नसीम की जितनी तारीफ करो तरी का बसट अब जिनेश कार्थिक लपेट के चले आते हैं नसीम शाह ने तो रूटीन बना ले अपन अफ़ाने खाई अफ़ाने तो रूट गया रूट अट अट इन अपर फिर भी पूर अंपाइरी जो उनका जो नोब बॉल नहीं दिगे थी थी शदाब नोब बर शदाब ने खेली सबसे दो हम कह रहे थे इनके मिडल ओर्र में जिम्मेदारी को निभाता तो शदाब है औ पाकिस्तान को फाइदा हो गया की इफ्तिकार आउट हो गए इनी फाइदे तो बहुत वह इमाम आउट हो गए इसब तो यहां पर टक मैं सिंगल ले लूँ तक सिंगल ले लूँ यह चोवन रन की पारिक है आपको वहां पर चाहिए भले वो जैसा मर्जी बैट उसको इतन इतना तरीका होना चाहिए बले वो 12 रन बनाए लेकिन 6 बॉल में 11 रन है वो के मैं रुको दस्वे नंबर का बैट्समें 11 को गया रुख जा मुए नहीं सिंगल ले रहा तू खड़ा होजा मैं जिता दे तो मैच यहां पर गलत है आप ढूंड कह रहे हो वो अप्रोच ही आ आज पाकिस्तान गहीं बज गया है बट उसमें यह भी देखना पड़ेगा कि जुए वहां पहीं नहीं कहीं एक होल है दोनों तरीके से धीरज आप यह को पाकिस्तान बच गया मिडल ओर को होल मैं यह कहूंगा कि पाकिस्तान ने पहले 300 खाए फिर पाकिस्तान चलो एक पाकिस्तान इसको दोनों तरफ से अब देख सकते हो हाँ उनके मिडल ओर में वो गैप है क्यों है क्योंकि इन कंडिशन में जहां पर बॉल अचानक से ड्रमाटिकली उनके स्पिनर्स का ग्रिप होना शुरू हुआ अफगानिस्तान का तो पाकिस्तान इफ्तिकार वेगरा इनकी गेम क्याए मार दूंगा बाहर अब वहां पर नहीं जो शाजादा्याब नए बयाद की सथा अरगा HR ने यह ले ने किया या ले दो यह ले दो इवन शहीं साभी काम क्या हगे चुद लां कि